नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों H P L T TET ये जो ओल्ड सीरीज़ हमारी चली है ओल्ड क्वेश्चंस को लेकर के, इससे पहले हमने 2016 का जो पुराना पेपर था उसको डिस्कस हमने कर लिया था। लगभग तीन पार्ट्स हमने उसके किए थे, जिसमें हमने तीन नहीं सॉरी चार पार्ट्स हमने उसके किए थे, जिसमें तीस तीस प्रश्नों को हमने रखा था और ये 120 प्रश्न हमने उससे जो हिंदी वाला पोर्शन था उसको हमने डिस्कस किया था, साथ ही साथ जो ग्रामर वाला था। आज हम इसमें देखेंगे 2017 का जो पेपर है और इसमें पूछे गए जो प्रारंभिक 30 क्वेश्चन रहे इनके बारे में हम थोड़ा सा जानते हैं, बाकी उसके बाद देखते हैं फिर अगले भाग में आगे के जो 30 क्वेश्चंस हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला प्रश्न रखा गया है, देखिए कि आदिकाल को सिद्ध सामंत काल किसने कहा है। देखिए बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है। आदिकाल से आपने अक्सर देखा होता है कि यहाँ से प्रश्न आपको जरूर पूछा जाता है, तो इसलिए नामकरण से संबंधित प्रश्न आपने एक बार जरूर देखना है, चाहे वो आदिकाल का नाम हो या फिर रीतिकाल का नाम हो। नामकरण की दृष्टि से ये दो काल जो है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आदिकाल को सबसे ज़्यादा विरोधी और व्याघातों का काल भी इसी वजह से कहा जाता है, क्योंकि नामकरण की स्थिति के आधार पर यह सबसे ज़्यादा विवादास्पद नाम भी रहा है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि इसको सिद्ध सामंत काल किसने कहा था, ये कहा था राहुल सांकृत्यायन ने। और यहाँ से आपको ये ध्यान भी रखना है कि राहुल सांकृत्यायन ने हिंदी का जो पहला कवि वो सिद्ध को ही माना था, वो कौन रहे, सरहपा, जिसको इसने हिंदी का प्रथम कवि माना था। ये वाला प्रश्न आपको याद रखना है। देखना यहाँ से जितने भी नाम यहाँ पर रखे गए हैं इनसे आपको थोड़ा बहुत चीज़ें और भी याद रखनी है, जैसे रामकुमार वर्मा, इसने इसको चारण काल की संज्ञा दी थी और संधि काल भी इसने कहा था। तो चारण काल इसने जो प्रारंभिक समय रहा उसको कहा था और बाद में इसने संधि काल भी इसने इसको बोला, ठीक है। तो इसको आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो शुक्ल से आपको सिंपली याद रखना है कि शुक्ल ने इसको कहा था वीरगाथा काल, ये हम सब लोग जानते हैं। और वीरगाथा काल जो रहा इसका देशी भाषा काव्य शीर्षक से एक प्रकरण रहता है, देखना, उसका नाम इन्होंने क्या रखा था, वीरगाथा काल नाम दिया है। फिर इसके साथ ही साथ शुक्ल ने वीरगाथा काल कहा। आपने मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बताना है कि इसको वीर काल नाम की संज्ञा किसने दी थी, ठीक है। तो ये वाला प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट जैसा है, देखना, यहां से ये वाला भी बन सकता है। बाकी आदिकाल को अन्य विद्वानों ने भी और नाम गिनाए हैं तो वो भी आपको थोड़े बहुत देखने हैं। सबसे इंपॉर्टेंट उसमें जो नाम आता है देखना कि आदिकाल को आदिकाल नाम किसने दिया था, ये भी जरूरी है देखना। एंड साथ ही साथ आपको एक चीज़ और भी पूछी जाती है कि आदिकाल को बीजवपन काल नाम किसने दिया था, उसको भी आप साथ में याद रखें। जॉर्ज ग्रियर्सन अगर आपने पढ़ना होगा, जॉर्ज ग्रियर्सन का नामकरण भी पूछा जाता है, उसको भी एक बार देखना है। दूसरा प्रश्न यहाँ पर देख लेते हैं, श्रीधर पाठक ने डिजर्टेड विलेज नामक जो गोल्डस्मिथ की एक रचना रही है, इसका अनुवाद इसने किस नाम से किया था। देखिए श्रीधर पाठक ये हिंदी के प्रथम स्वच्छंदतावादी कवि के रूप में भी जाने जाते हैं और द्विवेदी युग के सबसे पहले कवि के तौर पर भी इनको हम देखते हैं। अठारह सौ उनसठ में इनका जन्म हुआ था एंड साथ ही साथ इनकी कुछ मौलिक रचनाएं भी हैं, जैसे देहरादून हो गया, वनाष्टक हो गया, वो इनकी इंपॉर्टेंट कृतियां देखना। कश्मीर सुषमा जो इनकी मौलिक रचनाएं रहीं। लेकिन मौलिकता के साथ साथ इन्होंने अनुवादित कृतियां भी लिखी हैं, जिनमें से गोल्डस्मिथ की दो तीन रचनाएं रहीं जिनका इन्होंने अनुवाद किया है। उजर ग्राम शीर्षक से जो डेजर्ट विलेज है इसका इन्होंने अनुवाद किया था। ठीक है, दूसरी चीज एक और रखनी है देखना इनके बारे में याद, एकांतवासी योगी जो हर्मिट नामक एक रचना रही है गोल्डस्मिथ की ही, उसका इन्होंने इस शीर्षक से अनुवाद किया था, एकांतवासी योगी शीर्षक से। एकांतवासी योगी इनकी खड़ी बोली हिंदी में लिखित प्रथम पुस्तक मानी जाती है, जो लावनी शैली में इन्होंने लिखी थी, उसको भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। हो सकता है यहाँ से प्रश्न पूछा जाए, श्रीधर पाठक से आपको जरूर प्रश्न बनता ही बनता है देखना, इसलिए आप इसको एक बार जरूर देखें। नेक्स्ट यहाँ पर आता है देखिए अगला प्रश्न, यहाँ पर लिखा है देखिए महावीर प्रसाद द्विवेदी युग की साहित्य सृजन की मुख्य भाषा क्या थी। तो ये वाला प्रश्न बहुत ही सिंपल और साधारण सा प्रश्न है। हम सब लोग जानते हैं कि भारतेंदु युग में जो साहित्य के लिए भाषा रही काव्य में अलग थी और आपका जो गद्य था उसके लिए अलग सी थी, लेकिन यहाँ पर महावीर प्रसाद द्विवेदी युग में क्या हुआ, इसमें दोनों विधाओं के लिए एक ही भाषा का इस्तेमाल किया जाने लगा, तो वो थी खड़ी बोली हिंदी। और खड़ी बोली हिंदी को सबसे ज़्यादा शुद्ध और परिनिष्ठित इसी युग में माना गया है कि ये सबसे ज़्यादा इसी युग में परिनिष्ठित हुई। और किस पत्रिका का संपादन रहा हिंदी को प्रतिष्ठित करने में, तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि जो सरस्वती पत्रिका रही उसका योगदान यहाँ पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बहुत ही आसान प्रश्न अगला भी है देखिए, यहाँ पर लिखा है देखिए छायावाद के प्रतिनिधि महाकाव्य कामायनी के सर्गों की संख्या कितनी है। तो कामायनी के जो सर्ग थे ये थे पंद्रह सर्ग। कामायनी आप सब लोग जानते हैं जयशंकर प्रसाद की रचना है, नाइनटीन थर्टी फाइव में लिखी गई थी। तो इसके जो जितने भी सर्ग रहे हैं उन सर्गों को भी कभी कभार क्रमानुसार लगाने के लिए पूछा जाता है, एंड कई बार पूछा जाता है कि पहला सर्ग कौन सा था और आखिरी कौन सा था। तो पहला आपको याद रखना है कि चिंता से शुरुआत होती है इसकी और, और आनंद में जाके ये समाप्त होता है। तो शुरुआती जो रहा देखिए वो रहा चिंता और आखिरी रहा यहाँ पर आनंद। ठीक है, और इस तरीके से आपने इसको ध्यान में रखना है देखना, पहला चिंता और आखिरी आनंद। लेकिन बीच में जो तेरह और रहे हैं उनको याद रखने की एक सिंपल सी ट्रिक है। बिना चिंता के आशा ने श्रद्धा से किया काम, वासना को आई लज्जा, कर्म को हुई ईर्ष्या, ईड़ा को आया स्वप्न, संघर्ष और निर्वेद का, दर्शन को रहस्य में आया आनंद। तो कंप्लीट हमने अपनी लाइव क्लासेस में इनको बताया हुआ है, तो आप वहां से भी इनको आ, मतलब देख सकते हैं। इवन इससे पहले भी हम इसके ऊपर मैं बता चुका हूं, तो आप वहां से भी देखिए। तो अगर एक और इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोगों के लिए कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम इस तरीके का बेहतर कंटेंट जो है हमेशा समय समय पर लाते रहते हैं और ये सीरीज़ आपके साथ यूं ही चलती रहेगी जब तक कि आपकी परीक्षा हो नहीं जाती। तो I hope कि आप सब लोग इसको एंजॉय कर रहे होंगे प्रश्नोत्तरी को। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगता है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जाकर आप हमें ये चीज़ भी बता सकते हैं। बीसलदेव रासो, देखिए रासो साहित्य ये किसी भी परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी आपको प्रश्न जरूर पूछा जाता है। तो बीसलदेव रासो के ग्रंथकार के रचनाकार ये थे नरपति नालह। देखिए यहाँ से आपको एक प्रश्न जरूर पूछा जाएगा। और जितनी भी ये रचनाएं रही हैं वीरगीत परंपरा की रचनाएं, बीसलदेव रासो को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने माना है, देखना हिंदी की प्रथम वीरगीत परंपरा। लेकिन इसमें आपको याद रखना है कि इसमें जो मुख्य रस रहा वो श्रृंगार रस माना जाता है, ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। कई बार कामायनी से पूछा जाता है कि कामायनी में, कामायनी सॉरी, जो आपका पृथ्वीराज रासो है उसमें कौन सा रस रहा है? तो यहाँ पर आपको सिंपल याद रखना है कि पृथ्वीराज रासो में श्रृंगारिकता के साथ साथ जो वीर रसात्मकता भी देखने को मिलती है। बीसलदेव तृतीय का इसमें वर्णन है, ये चीज़ भी आपको याद रखना है। देखना, बीसलदेव रासो की जो रानी रही वो राजमती रही, ये वाला प्रश्न भी कभी कभार पूछा जाता है, तो इसको भी आप याद रखिए। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा था इस छोटी सी पुस्तक को जो रासो कहना खटकता है, ये वाला कथन भी आपको इसके बारे में जरूर याद रखना है कि शुक्ल ने ये बात इसके संदर्भ में कही थी। दलपति विजय खुमान रासो इनकी रचना आती है, जयदेव की गीत गोविंद है और चंद्रालोक शीर्षक से भी जयदेव ने ये रचना लिखी थी। चंद्रबरदाई की खैर आप सब लोग जानते ही हैं, उसको बताने की जरूरत आपको यहाँ पर नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर देखिए, कीर्तिलता और कीर्ति पताका किसकी काव्य रचनाएं हैं? तो ये बहुत आसान सा प्रश्न था, विद्यापति की ये रचनाएं हैं और अवहट्ट भाषा में लिखी गई थी। अवहट्ट के लिए इसने क्या शब्द दिया था? इसने दिया था देसिल बअना, और देसिल बअना से याद रखना देसिल बअना सब जन मिठ्ठा तय तैसन जपूं अवट्ठा। और कीर्तिलता के लिए इसने क्या कहा था? कहानी कहा था, जिसे भृंग भृंगी संवाद में भी लिखा गया था। ये चीजें भी आप याद रखिए विद्यापति से। विद्यापति आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार आदिकालीन फुटकल कवियों में आते हैं, जिनका जन्म 1350 और मृत्यु 1450 में हुई थी। देव भी एक इंपॉर्टेंट नाम है जो देखना रीतिबद्ध काव्यधारा के अंतर्गत आते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट रचनाएं इनकी रहेगी शब्द रसायन, जिसको काव्य रसायन के नाम से भी जाना जाता है, और इसमें इन्होंने कहा था अभिधा उत्तम काव्य मध्य रचना लीन। ठीक है, ये वाली पंक्ति इनकी बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखिए। जगन्नाथ दास रत्नाकर जकी उपनाम से जाना जाता था, इनको देखना। एंड साथ ही साथ ये द्विवेदी युगीन ब्रजभाषा के कवियों में शुमार हैं इनका नाम, और ब्रजभाषा का अंतिम प्रौढ़ कवि इसे ही माना जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। केशवदास को भक्तिकालीन फुटकल कवियों में रखा है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, और ये राम काव्य के अंतर्गत आने वाला प्रसिद्ध नाम है देखना। इसमें रामचंद्रिका इनकी एक बहुत प्रसिद्ध रचना रही है, जिसको इन्होंने महज एक रात में लिखा था रामचरितमानस की प्रतिस्पर्धा में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, संसद से सड़क तक के रचयिता कौन है? तो यहाँ पर आपको सिंपल याद रखना कि ये धूमिल, सुदामा पांडे धूमिल की बहुत ही इंपॉर्टेंट कृति है देखना। एक इंसान रोटी बेलता है, एक इंसान रोटी से खाता है, एक तीसरा इंसान है जो ना रोटी बेलता है ना रोटी खाता है, वो रोटी से खेलता है। मैं पूछता हूं वो तीसरा इंसान कौन है? मेरे देश की संसद मौन है। बहुत छोटी सी कविता है देखना, और प्रगतिशील चेतना की ये कविता रही है, इसके बारे में भी आपको पूछा जा सकता है। इसके अलावा इन्होंने लोकतंत्र शीर्षक लिखा और पटकथा शीर्षक से इनकी एक लंबी कविता रहती है, उसको भी आपको याद रखना है। सुदामा पांडे धूमिल से नक्सल बाड़ी है, अकाल दर्शन है, इनकी महत्वपूर्ण कविताएं हैं। ठीक है, इनको भी आपको याद रखना है। मोचीराम, जिसकी पंक्तियां भी आपको पूछी जाती हैं, तो उस कविता को भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए, आधुनिक युग का श्रेष्ठ महाकाव्य किसे कहते हैं? तो आधुनिक युग का सबसे श्रेष्ठ महाकाव्य कहा जाता है कामायनी को। तो कामायनी ये आधुनिक युग में 1935 में लिखी गई देखना रचना है जयशंकर प्रसाद की। इसके बारे में पंद्रह इसमें सर्ग हैं, शांत रस इसमें रहा है और तांटक इसमें छंद है, और शैव दर्शन आनंदवाद का इसके ऊपर प्रभाव रहा है। इसको आलोचकों ने क्या कहा? आलोचकों ने इसे बोला कि ये छायावाद का उपनिषद है, किसी ने इसको मानवता का रसात्मक इतिहास, इस तरीके से कुछ चीज़ें कही हैं। ठीक है, ये बात भी आपको यहाँ पर याद रखनी है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर रामचरितमानस, यह अवधि भाषा में लिखा गया देखिए जो महत्वपूर्ण महाकाव्य है जिसके रचनाकार रहे हैं तुलसीदास, इसके बारे में भी आपको याद रखना है। और सबसे ज़्यादा टीकाएं अगर किसी रचना पर लिखी गई है तो वो रामचरितमानस ही रही है। साकेत, ये रामचरितमानस के बाद जो है राम काव्य पर आधारित सबसे बड़ा या प्रसिद्ध महाकाव्य माना जाता है, जिसके रचनाकार रहे मैथिली शरण गुप्त। 1931 की ये रचना रही है। प्रिय प्रवास खड़ी बोली हिंदी का प्रथम महाकाव्य, जिसके रचनाकार कौन रहे? ये रहे आपके ये अयोध्या सिंह उपाध्याय अयोध। और इनसे आपको याद रखना है कि यहाँ से आपको डेफिनेटली प्रश्न पूछा जाता है। देखना प्रिय प्रवास से, जैसे लास्ट टू लास्ट टाइम पूछा गया था कि प्रिय प्रवास जो रचना रही है इसका प्रारंभ कब से हुआ है, तो इसका प्रारंभ जो हुआ था वो संध्या के समय से हुआ था, जहां पर आती है पंक्तियां देखिए प्रारंभिक कि दिवस का अवसान समीप था, गगन था कुछ लोहित हो चला, उसको आपने याद रखना है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर वैद्यनाथ मिश्र किस कवि का वास्तविक नाम है, तो याद रखना है नागार्जुन। ये प्रश्न भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बार बार ये रिपीट होता रहता है। देखना नागार्जुन वैद्यनाथ मिश्र के नाम से रहे। इसके साथ ही साथ इन्होंने मैथिली में यात्री उपनाम से भी लिखा था, ये भी आपको ध्यान रखना। देखना यात्री उपनाम से किसने लिखा, ये लिखा आपके <clears throat> नागार्जुन जी ने। नागार्जुन ये प्रगतिशील त्रयी में आने वाला प्रमुख नाम है। प्रगतिशील त्रयी में नागार्जुन के अलावा दो और कौन कवि हैं ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अज्ञेय घुमक्कड़ त्रयी में आते हैं, तो अज्ञेय के अलावा घुमक्कड़ त्रयी में दो लोग कौन थे ये भी आप बताइए। एंड साथ ही साथ मैथिली शरण गुप्त, ये द्विवेदी युग का सबसे प्रसिद्ध नाम है और इन्हें दद्दा के नाम से जाना जाता है। और आधुनिक युग का तुलसी ने कहा जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और निराला छायावाद का रुद्र, ठीक है, ये याद रखना है। निराला, बचपन का नाम सूर्य कुमार। अंधेरे में कविता के रचयिता कौन है? अंधेरे में कविता, पहले पहल तो आपको ये याद रखना है कि जो अंधेरे में कविता रही है, इससे आपको एक चीज याद रखनी है कि अंधेरे में कविता के रचनाकार कौन है, यह है मुक्तिबोध। और किस प्रकार की कविता है? लंबी कविता है, याद रखना है। और यहां पर दूसरा प्रश्न इसी से ही रिलेटेड है, देखिए यहां पर लिखा है फैंटेसी शैली का प्रयोग किसने किया, तो अंधेरे में कविता में इसने फैंटेसी का इस्तेमाल किया है। फैंटेसी का मतलब था स्वप्न कथा, लेकिन मुक्तिबोध ने इसको क्या कहा था, मुक्तिबोध ने इसको कहा था कल्पना की संतान, ठीक है, ये भी आपको यहां पर याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहां पर मन्नू भंडारी का उपन्यास कौन सा है, तो यहां पर हम सब लोग जानते हैं मन्नू भंडारी का जो उपन्यास रहा वो रहा आपका बंटी, ठीक है। तो इसको आपने देखना, बाकी जो इसके उपन्यास हैं इनको भी साथ साथ में देखिए कि ये किस किस के रहे हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, देखिए सामाजिक समस्याओं, अलगाववादी कल्पनाओं पर आधारित मोहन राकेश का नाटक। मोहन राकेश के नाटकों से संबंधित आपको डेफिनेटली प्रश्न पूछा ही जाता है। देखना इनकी कहानी है मलबे का मालिक, वहां से भी प्रश्न पूछते हैं, लेकिन इनके उपन्यासों से भी आपने देखा होगा कभी कभार प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। इन्होंने एकांकी भी लिखी, वहां से भी प्रश्न बनेगा। तो यहाँ पर ये आधे अधूरे देखना, आधे अधूरे को ही समकालीन नाटकों का क्या माना जाता है, यहाँ से एक मील का पत्थर इसे माना जाता है। तो ये चीज़ आप जरूर पढ़ के जाइए। आषाढ़ का एक दिन सबसे पहले लिखा इन्होंने, लहरों के राजहंस, उसके बाद आधे अधूरे। तो ये सारे आपको याद भी रखने हैं। इनका एक अधूरा नाटक भी रहा है, उसको भी आपको देखना है, जिसको पूरा किया था इनके जो मित्र रहे हैं कमलेश्वर, उसको भी आप एक बार जरूर देखें। नेक्स्ट आता है यहाँ पर देखिए आगे लिखा गया है परख सुनीता त्यागपत्र किसके उपन्यास हैं, तो इनको याद रखने की सिंपल सी एक ट्रिक है। देखिए जनेन्द्र कुमार परख सुनीता के त्याग और कल्याण को, तो ये इनके प्रारंभिक उपन्यासों के नाम है। देखिए जनेन्द्र से आपको याद रखना, जनेन्द्र कुमार मतलब इनका नाम ही है, परख सुनीता के त्याग और कल्याण को, परख से परख, सुनीता से सुनीता, त्याग से त्यागपत्र, कल्याण से कल्याणी परिणय।
तो ये इनके जो प्रारंभिक उपन्यास हैं बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके अलावा इसने मुक्तिबोध शीर्षक से भी लिखा था, जिस पर इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार भी प्राप्त हुआ है। ठीक है, अनंतर, अनाम स्वामी, दशार्क वगैरह ये इसके अन्य रहे हैं, विवर्त रहे हैं, व्यतीत रहा है, ये भी इसके उपन्यासों के ही नाम है देखना। दहेज व परंपरागत विवाह संबंधी समस्याओं को प्रस्तुत करने वाला प्रेमचंद का उपन्यास, तो ये निर्मला उपन्यास रहा है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, फिर आता है उर्दू मूलतः किस भाषा का शब्द है? ये तुर्की भाषा का शब्द है, जिसका मतलब होता है शाही शिविर या खेमा, इसीलिए उर्दू को क्या कहा जाता है, खेमे की भाषा भी कहा जाता है। वापसी कहानी के रचनाकार, तो ये प्रश्न भी बार बार रिपीट होता रहता है। यहाँ पर उषा प्रियंवदा ये वापसी कहानी की लेखिका रही हैं और इस कहानी से कई विद्वानों ने माना है कि नई कहानी आंदोलन का जो शुरुआत हुई थी। आ, लेकिन निर्मल वर्मा की भी आती है परिंदे, उससे भी माना जाता है कि नई कहानी आंदोलन वहां से चला। नासिरा शर्मा ये एक उपन्यासकार रही हैं, देखना बहुत ही प्रसिद्ध, लेकिन इनका जो सबसे इंपॉर्टेंट उपन्यास है वह ठीकरे की मंगनी, उसको भी आप याद रखिए। जीने की कला निबंधकार ये है महादेवी वर्मा, बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है देखना महादेवी वर्मा का, यहाँ से प्रश्न जरूर पूछा जाएगा। महादेवी वर्मा की निबंधात्मक कृतियां, रेखा चित्र, इनके जो दूसरे संस्मरण हैं या इनके जो निबंध हैं वो बहुत ही ज़्यादा जरूरी है देखना, इनको आपको एक बार जरूर पढ़ के जाना है। श्रृंखला की कड़ियाँ वगैरह वगैरह जो रहे हैं उनको आप एक बार जरूर देखिए। विद्यानिवास मिश्र ये किस प्रकार के रचनाकार हैं, यहाँ से भी आपको याद रखना है। विद्यानिवास मिश्र जो हैं ये ललित निबंधकार रहे हैं, चितवन की छाया इनका प्रारंभिक ये निबंध रहा है, उसको भी कई बार पूछा जाता है, ये भी आपको याद रखना। और सबसे ज़्यादा ललित निबंध जो है इन्होंने ही लिखे हैं जो विद्यानिवास मिश्र रहे हैं। सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन वर्ष क्या है, ये उन्नीस सौ है, ठीक है। और 1930 में महादेवी महावीर प्रसाद द्विवेदी जो रहे हैं उन्होंने इसका संपादन भार संभाला था, ठीक है, ये बात याद रखनी है आपको। एंड इसके अलावा अंधायुग नाटक के नाटककार कौन है, तो यहाँ से आपको सिंपल याद रखना धर्मवीर भारती, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है देखना, अंधायुग इनका, इसको याद रख लीजिए आप। यहाँ पर लक्ष्मी नारायण लाल नहीं होगा, उसका अंधा कुआं था। यहाँ से बहुत सारे बच्चे जो है कंफ्यूजन रखते हैं देखना, तो वो चीज़ आपने अपने माइंड से निकाल लेनी है। कछुआ धर्म निबंध किससे संबंधित है, तो यहाँ पर आपको याद रखना है कछुआ धर्म जो रहा ये चंद्रदत्त शर्मा गुलेरी का निबंध रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट निबंध है देखना ये वाला, इसको भी पूछते हैं। चंद्रदत्त शर्मा गुलेरी जो है ये द्विवेदी युगीन निबंधकार रहे हैं, यहाँ से भी आपको प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। कुबेरनाथ राय ये ललित निबंधकार में आ जाएंगे और महावीर प्रसाद द्विवेदी ये आपको मानवतावादी निबंधकारों की श्रेणी में आप इनको रख सकते हैं। इनका रसज्ञ रंजन बहुत ही प्रसिद्ध है, संपत्ति शास्त्र इनकी एक इंपॉर्टेंट कृति है, ठीक है। जयशंकर प्रसाद ने भी लिखा काव्य कला तथा अन्य निबंध, लेकिन वो इतना ज़्यादा जरूरी नहीं है। यशपाल कृत पहला उपन्यास कौन सा है, तो यहाँ पर आपको याद रखना है दादा कॉमरेड। इसको याद रखने की भी एक ट्रिक हमने बनाई थी कि दादा देशद्रोही दिव्या ने पार्टी के ने अमिता से पार्टी के बारे में बारह झूठी सच्ची बारह बातें कही हैं। तो इस तरीके से था ये दादा से दादा कॉमरेड, देशद्रोही से याद रखना देशद्रोही, दिव्या से दिव्या ने पार्टी ने अमिता से पार्टी के बारे में, अमिता से अमिता, पार्टी से पार्टी कॉमरेड, और अमिता से अमिता, और झूठी सच्ची, झूठी सच्ची से झूठा सच, बारह से बारह घंटे, है ना, बातों से याद रखना मेरी तेरी उसकी बात। इस तरीके से इनके सारे के सारे उपन्यास जो है इसमें समाहित हो जाते हैं।
महादेवी वर्मा का जन्म कब हुआ था? 1907 में हुआ था। ये चीज़ भी आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है कि इनका जन्म कब हुआ, 1907 में। इंपॉर्टेंट है देखना महादेवी वर्मा। और ये सबसे कनिष्ठ रही हैं किनमें, जो आपके ये छायावादी कवि रहे हैं समस्त जितने भी लघुत्रयी और बृहत्रयी को मिला के। दरियाई घोड़ा कहानी संग्रह के रचनाकार कौन है? तो ये उदय प्रकाश की बहुत ही प्रसिद्ध रचना है, देखना उदय प्रकाश जो आपके समकालीन कहानीकारों में इंपॉर्टेंट नाम है, इसको भी आपको याद रखना है। Sunita Jain very very important, ये भी आपको ध्यान रखना है इसका नाम। अज्ञेय, अज्ञेय देखिए ये यात्रा वृत्तांत भी इसने लिखे हैं, कहानियां भी लिखी और इसके काव्य संग्रह भी इंपॉर्टेंट है। मतलब हर विधा कहीं ना कहीं अज्ञेय ने जरूर प्रफुल्लित या यूं कहें जिसको इसने समृद्ध किया है, चाहे उपन्यासों की हम बात करें, मनोविश्लेषणवादी उपन्यासकार, ठीक है। फिर यहाँ पर मुक्तिबोध है, मुक्तिबोध के बारे में भी आप थोड़ा बहुत पढ़ के जाइए। हंस जागरण और मर्यादा पत्रिका का संपादन किसने किया था? तो हंस पत्रिका और जागरण और मर्यादा ये रहे आपके मुंशी प्रेमचंद। इसके अलावा यहाँ पर जयशंकर प्रसाद ने देखिए, इन्होंने इंदु जो पत्रिका रही उसका संपादन किया था। चंद्रधर शर्मा गुलेरी समालोचक पत्रिका के संपादक रहे और महादेवी वर्मा इन्होंने संपादन किया था जो आपका आ, ये चांद पत्रिका रही उसका संपादन इन्होंने किया था। तो ये पत्रिकाओं वाला प्रश्न भी आपको कभी कभार पूछ लेते हैं, तो यहां से भी आपको डेफिनेटली याद रखना है। प्रेमचंद का बचपन का नाम क्या था? तो ये हम सब लोग जानते हैं, धनपत राय रहा इनका बचपन का नाम। उर्दू में ये नवाब राय के नाम से लिखते थे, गणपत राय इनका नाम नहीं रहा और वाइस राय तो था ही नहीं, खैर ये ऐसे ही था। मुझे चांद चाहिए के लेखक, ये उपन्यास है सुरेंद्र वर्मा का, ये याद रखना है आपको देखना। नेक्स्ट आता है कॉमेडी का मूल भाव क्या है? तो हम सब लोग मानते हैं कॉमेडी में क्या है, हास्यपरकता रहती है, तो हास्यात्मकता जो है कॉमेडी का मूल भाव रहेगा। अंधों का रंगमंच, ये प्रश्न भी बहुत बार रिपीट होता रहा है, देखना, इसको भी याद रखना है। अंधों का रंगमंच रेडियो नाटक को कहा जाता है। नाटक की शुरुआत जो है भरत मुनि के नाट्यशास्त्र से, और उसने नाटक को कहा था पंचम वेद की संज्ञा दी थी, ये भी आपको यहाँ पर याद रखना है। और धारावाहिक से लास्ट टाइम आपको प्रश्न पूछा गया था टीवी सीरियल के लिए क्या कहा जाता है, तो आपको सिंपल याद रखना, धारावाहिक एक अंक से जो एक अंकीय जो नाटक है उसको एकांकी कहते हैं, काव्य नाटक मतलब जिसको हम गीति नाटक की संज्ञा देते हैं। और आज का आखिरी प्रश्न यहाँ पर रखा गया है स्क्रीन पर, आपकी देखिए यहाँ पर लिखा है कबीर पुस्तक के रचनाकार कौन है? तो ये एक आलोचनात्मक पुस्तक रही है जिसके रचनाकार रहे हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो इनको आपने याद रखना है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जायसी ग्रंथावली शीर्षक से लिखा था। एंड साथ ही साथ महावीर प्रसाद द्विवेदी, इसने भी आ, कुछ आलोचनात्मक रचनाएं इनकी रखी गई हैं, लेकिन वो इतनी ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। रामकुमार वर्मा, ये भी आपका आलोचकों में इतना महत्वपूर्ण नाम नहीं है। तो शुक्ल और हजारी प्रसाद द्विवेदी ये दो बड़े आलोचक रहे हैं, एक ने हिंदी साहित्य का इतिहास और दूसरे ने हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का आदिकाल, हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास शीर्षक से अलग अलग रचनाएं रची हैं। तो उनके बारे में आपको जरूर देखना है थोड़ा बहुत। तो ये थे आज के थर्टी क्वेश्चंस। I hope कि आपने इन तीस प्रश्नों से कुछ और भी प्रश्न बनाए होंगे। अगर आपको हमारा प्रयास अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए ऐसा बेहतर कंटेंट मिलता रहेगा। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही, जल्द मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। शुक्रिया। जय।